श्री गणेशाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। 19 सितंबर अनंत चतुर्दशी। अनंत चतुर्दशी वाले दिन चौदह गांठ वाला धागा बांधा जाता है। इसका विशेष महत्व है। इस दिन नौ राशियां भी विशेष ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। अनंत चतुर्थी का विशेष महत्व होता है। इस दिन अनंत भगवान यानी भगवान विष्णु की पूजा की जाती है। भगवान विष्णु के अनंत रूप की पूजा की जाती है। अनंत चतुर्दशी वाले दिन भगवान गणेश का विसर्जन होता है, यानी गणेश उत्सव जो चलता है गणेश चतुर्थी से अनंत चतुर्दशी तक दस दिन का यह उत्सव होता है। तो अनंत चतुर्दशी वाले दिन इस उत्सव का लास्ट दिन होता है। इस दिन भगवान गणेश जी का विसर्जन किया जाता है। सभी भक्त पूरे श्रद्धा भाव के साथ में भगवान गणेश जी का विसर्जन करते हैं। सभी अपनी मनोकामनाएं बोलते हैं और भगवान गणेश जी अपने भक्तों की मनोकामना पूरी करते हैं। इस दिन सूती धागा जिसमें चौदह गांठ लगी हुई होती है, पीला धागा होता है, हल्दी से रंग करके अनंत भगवान के सामने रखा जाता है और उसे धारण किया जाता है। अनंत भगवान की पूजा की जाती है, कथा का श्रवण किया जाता है, सत्यनारायण भगवान की पूजा भी की जाती है। जब आप भगवान गणेश जी का विसर्जन करेंगे तो उस समय विशेष रूप से ध्यान रखें कि एक कपड़े में पंचमेवा सिक्का बांध करके भगवान गणेश जी के साथ आप विसर्जन करें। जब भगवान गणेश जी का विसर्जन कर रहे हों तो 21 दांत ताने हरी घास के लेकर के भगवान गणेश जी के सामने अर्पण करें। साथ ही मोदक और मीठा पान भी भगवान गणेश जी के सामने अर्पण करें। अपनी मनोकामना बोलें और इस दिन ओम गंगणपति नमः मंत्र का जाप करें। साथ ही इस दिन हवन भी कर सकते हैं। एक चौकी पर अनंत भगवान की यानी चतुर्भुज भगवान विष्णु की मूर्ति स्थापित करें, उनकी धूप दीप नैवेद्य आदि से पूजा करें, फिर सत्यनारायण भगवान की कथा करें और जो धागा है वह भगवान के सामने हल्दी से रंग करके रख दें। उसके बाद में कृष्णाय वासुदेवा हरे परमात्मा प्रतिक्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः या ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करते हुए वह धागा धारण कर लेना चाहिए। इस दिन भगवान गणेश जी की पूजा करते समय आप हाथ जोड़ करके क्षमा याचना करेंगे भगवान गणेश जी से और भगवान गणेश जी से प्रार्थना करेंगे कि हे प्रभु, हमारे घर की सारी व्याधाएं, सारी परेशानियां दूर हों। एक मोदक में जब आप धागा भगवान के सामने रख रहे हों तो उस समय एक मोदक में चौदह लौंग लगा करके भगवान के सामने रख दें और आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करें। उसके बाद में वह लड्डू जिसे बूंदी के लड्डू में चौदह लौंग लगाई हैं उसको चौराहे पर रखाएं। जो भी व्यक्ति अपने मनोकामना बोल करके उसे चौराहे पर रख के आएगा उसकी मनोकामना पूरी हो जाएगी।
इस दिन एक नारियल पर सात रोली की बिंदी लगा के धागा लपेट करके और उसके साथ में दो लड्डू बूंदी के लेकर के सभी घर वालों का हाथ लगा करके बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें। ऐसा करने से घर की मुसीबतें दूर हो जाती हैं और हर प्रकार के मनोरथ पूरे होते हैं। इस दिन नौ राशियां भी विशेष ही भाग्यशाली हैं। मेष राशि जिस पर ग्रहण की बहुत ही अच्छी दृष्टि है और मेष राशि का भाग्य बहुत ही अच्छा है। अनंत भगवान की कृपा से शीघ्र ही आपकी मनोकामना पूरी होगी। इस दिन अनंत भगवान के सामने इच्छापूर्ति दीपक भी आपको जलाना है। दीपक जलाते समय आप अपनी मनोकामना बोलेंगे। दीपक चौमुखी जलाएं, यानी चार बत्ती वाला दीपक भगवान के सामने जलाएं। दूसरी है वृषभ राशि जो बहुत ही अच्छी और भाग्यशाली है। वृषभ राशि के ऊपर भी भगवान की कृपा रहेगी और हर मनोकामना आपकी पूरी होगी। तीसरी है मिथुन राशि जिसका बहुत ही अच्छा भाग्य है और आने वाले समय में आपको कई प्रकार के लाभ मिलेंगे। अनंत भगवान की कृपा से आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। वही कर्क और सिंह राशि का योग भी बहुत ही अच्छा है। इस दिन यह राशियां भी विशेष ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। साथ ही कन्या राशि का और तुला राशि का योग भी विशेष शुभ चल रहा है। तो इस दिन जब आप भगवान के सामने दीपक जला रहे हो तो उस समय दो लौंग आपको दीपक के अंदर भी डाल देनी चाहिए अपनी मनोकामना बोल करके, आपकी मनोकामना जरूर पूरी होगी। इस दिन वृश्चिक राशि और कुंभ राशि, ये राशियां भी विशेष ही भाग्यशाली रहेंगी। इनके ऊपर भी ग्रहण का शुभ योग है, आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। वही धनुराशि, मकर राशि और मीन राशि वालों को विशेष ध्यान रखना होगा। तो इस वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।